जितने आस्था चेनल पर कता सुन रहे हो जितने फेस्बूक और यूटूब पर सुन रहे हो और साउधानी से सुनना तो जिनकिया संपदा की कमी होती है वैवहो की कमी होती है लचमी की कमी होती है प्रतिष्ठा की कमी होती है धन की कमी होती है उसके लिए पैसा गड़ में आता हो बहुत चिंता लगी रहती हो लच्नी से जुड़ी हुई वैपार से जुड़ी हुई पैसा हाई लिया बहुत मिनक कर रहे हैं करजे से मुक्ति पाने के लिए वैपार की भृत्धी के लिए के बल एक देवदी देव महादेव की आराधना पारीजात के फूल से करी जाते है अब उस पुष्पु को चड़ाने का एक तरीका है तरहा ध्यान दीजिएगा पंच पुष्पु शुमहा पुरान की कथा आप सुनने के लिए बेठे हो बड़ी आस लगा कर बेठे हो उसको समझें चैनल पारीजात का जो फूल शिवजी को चड़ता है भगावन देवधी देव महादेव को घड़ता है जैसे ही शिव लिंग घा różब इजलाद्धारी है यह जल नीचे गिरने का इस्थान ऐब लोगों में पहले कथा सुनी है ना सबने आपको सबको मालूम होगा राइट में गणेजी का इस्थान लेफ्ट में कार्टी के का इस्थान बीच में अशुक सुन्दरी की जलां जहां पर यह शिवलिंग रखा है वो माता पारवती जी का हस्त कमाल शिवलिंग के रूप में शंकर पहारी नीचे गिरती है वो शंकर भगवान की पाच लड़कियां जया विशहरा शामली बारी दौतली और देव ये शंकर जी की पाच बेटियां वंशवर्दी के लिए कारिसिद्धी के लिए वेभव प्राप्ति के लिए या अपने हिर्दय की सुक सम्रद्धी के लिए संतान प्राप्ति के लिए पारिजाद हार सिंगार के फूल की शिवजी को अराधना होती है हार सिंगार का जो पुष्प होता है अस्वक सुंदरी वाली जगा पर हम पारीजाद के पुष्प को समर्पित करते हैं उसकी डंडी का जो मुख है वो शिवलिंग की ओर होता है जब आपन अस्वक सुंदरी पर चड़ाते हैं कुल का मुख इदर होता है बापिस उसी पारिजात के फुष्प को उठाकर हम माता पारवती जी के हस्त-कमल कर जो गोल हस्त-कमल है वहाँ समर्पित करते हैं उस जगाँ पर माता पारवती जी की औरसे जो पुष्प पुष्प समर्पित किया जाता है उसकी डंडी पारीजात की हमारी ओर होती है पुष्प का मुख महादेव की ओर होता है तीसरी जगहा जब हम पारीजात के पुष्प को असुक सुंदरी पे से उठा कर जगजन्नी के हस्त कमल पर रखते हैं हस्त कमल पे से उठा कर देव महादेव के शिवलिंग पर रखते हैं उस समय पर पारीजात के पुष्प की डंडी शिवलिंग के ऊपर होती है और फूल का मुख अपनी ओर होता है इस जगहा पर पारीजात के पुष्प की डंडी के केसर से ही महादेव को त्रिपुंड लगाया जाता है और महादेव से प पक्का है कि वर्ष भर कोई बड़ी बिमारी आपको घेर नहीं सकती, अगर सर्सों के फूल शीव को चड़ रहे हैं तो, और प्रयास करना कि सर्सों का जो पुष्प होता है, सर्सों का जो फूल होता है, मारक अगर कोई व्यक्ती को केड़नी या लीवर से जोड़ी हुई कोई तकलीफ होती है या किसी व्यक्ती का एक्सिडेंट हो गया होता है और उसका कोई अंग रह गया हो, कोई शरीर का कोई भाग रे गया और वो काम नहीं कर रहा हो जैसे किसी के पाउं रह जाते हैं एक्सिडेंट के बाद किसी का हात रह जाता है या कोई अंग काम नहीं कर रहा हो वहां ब्लेट पहुच नहीं रहा हो वो जगा एकदम सुन हो गई हो खाली पड़ गई हो तो उसक के द्वारपाल मनिभद्र जिस जगह पर निवास करते हैं, कोन निवास करते हैं, मनिभद्र, शंकर जी के द्वारवाजे के द्वारपाल में मनिभद्र जी, तो मनिभद्र द्वारवाजे के द्वारपाल में राइट भाग में मनिभद्र जी विराज़ते हैं, मतलब जाएगे तो शंकर जी हुए जाएगा, क्योंकि शिवजीसे युए जटे यी थे शंकर जी करें लुद्धा उनको रइवाट धर्वय तो राइट भात सीधा हाथ मनीभद्रजी का इसता है 11 सर्सों के पुष्प मनी भद्र के उस द्वार पर आप रख दीजिए और मनी भद्र के द्वार पर रखकर अंदर जाकर 108 बापिस जब आप बाहर निकल रहे हैं ये पुष्प आप रखने के बाद एक बाहर जाएंगे फिर बापिस आएंगे मनी भद्र कर रखने के बाद औ और अंदर जाकर 108 सर्सो के पुष्प शंकर को समर्पित करेंगे, उस सर्सो के पुष्प जो शिव जी को आप समर्पित कर रहें, उसको वापिस लेकर आएंगे, शिरी शिवाय नमस्तु भ्यम बोल कर उस सर्सो के पुष्प को महारच सर्सो के तेल की बॉटल में उसको डाल शिव जी को उसको वापिस लेकर जाए उस तेल का प्रयोग आप नाभी में डालिए और जो शरीर काम नहीं कर रहा उस इस्थान पर कम से कम 15 दिन 20 तक उसकी मालिश करना प्रयारम करिए बाबा चाहेगा तो चलाने का प्रयास कर देगा और वो अंग वो शरीर काम करने अरे पहले बोल दी हमार साथ तो बोलो श्री शिवाय नमस्तु भ्यम बगवान शिव के मंतर का सुमर्ण कर कर करते हैं ओम नमस्यवाय दोस्तों हर हर महादे हमारे यूट्यू चैनल में आपका स्वागत है अब पंडित परदित निश्रा जी के मुख से अच्छी कुपाय क के बारे में जाने और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो अवस्ते करें इसी तरह बताये गए स्रीव महादे नमस्तु भ्यम हर हर महादे घरगर महादेव